हेलो प्रेंट्स और हमारे प्रिये छात्रगन एक बार फीर मैं स्वरूप सर आपका इस छार्कन के आउनलेन क्लासिस में स्वागत करता हूँ छात्रगन जैसा कि हमारा चेप्टर कंटिडू चल रही है जारी है जार्कन के इतिहास से रिलेटेड आपको साथ सासन ब्यवस्था पढ़ना है जिसमें से हम लोगों ने पढ़ा है मुंदा शासन ब्यवस्था जो मुंदाओं की है नागवनसी सासन ब्यवस्था जो नागवनसीों की है पढ़ा पंचायत शासन ब्यवस्था जो उरामों की है मान जी परगना सासन ब्यवस्था जो संथालों की है मुंदा मान की सासन ब्यवस्था जो हो लोगों की है और फिर मैंने पढ़ा था धोकलो शोहर सासन ब्यवस्था जो खड़िया लोगों की है इसके पर साथ सिलेबस का एक और पार्ट से है जातिये पंचायत सासन ब्योस्त्रा चादरगन जेपी एससी पीटी पेपर टू जेपी एससी पीटी पेपर टू में ये टॉपिक आप पड़ने है हम यहाँ पे इसके पहले संथाल उराओं मुंडा हो खड़िया की शासन ब्योस्ता को देख चुके हैं तद पर साथ यहाँ पर हम ये देखेंगे कि जारखन में अनसुचित जाती जन जाती और सदान की अपनी अपनी पंचायत ब्योस्ता कायम है चाहे उस सदानों की हो चाहे उस अनसुचित जाती की हो चाहे अनसुचित जन जाती की हो हम यहाँ देखेंगे कि और कौन-कौन S.C.S.T. और सदान है जिसकी अपनी जायती पंचायत ब्योस्ता है और उसे किस नाम से पुकारी जाती है पिशातरगन आज का हैदिंग होगा आपका चिप्टर का नाम होगा चिप्टर है जातिये पंचायत साशन ब्योस्ता और इसका अपनों लिखेंगे जाती जन जाती या सदानों की सदान जो यहां के गैर जन जाती है मुल्निवासी है उसे सदान बोलते हैं या सदानों की अपनी अपनी समान रुप से सभी अनसूचित जाती जन जाती और सदानों की अपनी अपनी परंपरागत परंपरागत जो पंचायत विवस्था होती है विवस्था होती है उसे जाती पंचायत विवस्था कहते हैं उसे जाती पंचायत विवस्था कहते हैं next point सदानों में अनेक जाती सदानों में शादरगन सदान कहते हैं जारखन के गैर जन जाती प्रंतु मूल विवासी जो यहीं प्रारम से ही बसे हुए है उसे ही सदान कहते हैं ठीक है शादरगन तुम लिखाना चाह रहे हैं सदानों में अनेक जाती पाए जाते हैं और उनके अपने अलग अलग सदानों में अनेक जाती पाए जाते हैं और उनके अपने अलग अलग और अपने और उनमें अपने अलग अलग पेसे हैं अपना पेसा पेसा है जो अपने पेसे के जातिये नाम से जाने जाते हैं जैसे पेसे के जातिये नाम से जाने जाते हैं जैसे तेली बनिया गौला मला कसेरा केवत कुमहार गासी बुनकर तूरी इत्यादी इत्यादी next point उपर्युक्त जातियों की अपनी परमपरिक या पारामपारिक जातिय पंचात होती है अपनी परंपरिक जाती पंचाथ होती है पंचाथ होती है यद पी सरकारी ग्राम पंचाथ के गठन से इनकी जाती पंचाथ इनकी जाती पंचाथ व्यवस्था कमजूर हो गई है कमजूर हो गई है उसी में वर्तमान में परतेख जाते की वर्तमान में परतेख जाते की जाती पंचाथ वर्तमान में परतेख जाते की जातिये पंचायद ग्राम अस्तर से लेकर अनुमंडल, जीला और तमान ने परतेक जातिये पंचायद ग्राम अस्तर से लेकर अनुमंडल, जीला, राज तथा राश्टिये अस्तर पर बटे हुए हैं अस्तर पर बटे हुए है साथी साथ साथी साथ जातिय पंचायत कोर्ट कशर्णी पर भी सरकारी कोर्ट कशर्णी पर भी निर्भर है निर्भर है निर्भर है निर्भर है निर्भर है जातिय पंचायत साथन ब्युस्था में कहीं कहीं जातिय पंचायत साथन ब्युस्था में कहीं कहीं किसी जाती के अध्यच महासचीव जाती ये पंचायत शासन ब्योस्था में कहीं कहीं किसी जाती के अध्यच महासचीव आदी ऐसे समाजिक मामलों को देखते हैं, जो उनके जाते से समंदित हैं, जो उनके जाते से समंदित हैं, और अपना निर्ने डिशिजन, और अपना निर्ने भी देते हैं, यद भी हत्या, चोरी, डकैती, जैसे अपराधिक मामलों में, यद भी हत्या, चोरी, डकैती, जैसे अपराधिक मामलों को लिकित को जातिये पंचायत नहीं देखती, जातिये पंचायत नहीं देखती, समान रूप से जातिये पंचायत बिसेश कर, समाजिक मामलों जमीन जगह जमीन जगह तथा बिसेश कर बैवाहिक मामलों को, समान रूप से जातिये पंचायत बिसेश कर समाजिक मामलों जमीन जगह तथा बिसेश कर बैवाहिक मामलों का समधान जातिये पंचायत में अधिक होते हैं, इससे कम समय, कम खर्च, तथा आपसी सम्मंद बना रहता है, बना रहता है, बना रहता है, जो एक प्रकार से लोग अदालत की तरह काम करता है, नेक्स्ट पॉइंट, संथाल, उराओं, मुंड़ा, संथाल, उराओं, मुंड़ा, हो, खड़िया, आदी जन जातियों के अलावा, अदी जन जातियों के अलावा, अन जन जातियों में भी, पारंपारिक रूप से जातिये पंचायत, जातिये पंचायत, सासन बेवस्था, पाई जाती है, पाई जाती है, जैसे, जैसे बिंजिया, जैसे बिंजिया एक जन जाती है, जैसे बिंजिया जन जाती में जातिये पंचायत में दो परधान, जैसे बिंजिया जन जाती में जातिये पंचायत में दो परधान होते हैं, परधान दो होते हैं, दो परधान होते हैं, मादी, मादी और गदी, मादी और गदी, उसी में, इसी परकार बत्थुडी, जब जाती है सब है, सब 32 में सामिल हैं सब, इसी परकार बत्थुडी की जाती है पंचायत के मुख्या, देहरी कहलाता है, जो पुरोहित का काम भी करता है, इनका अपना परमपरिक कानून है, इनका अपना परमपरिक या परमपरिक सासन बेउस्था है, इनका अपना परमपरिक सासन बेउस्था है, नेक्स्ट, के नाम पर मात्र इनकी जाती पंचायत है, मात्र इनकी जाती पंचायत है, नेक्स्ट पॉइंट बेदिया जनजाती है, नेक्स्ट पॉइंट बेदिया जनजाती की सासन बेउस्था में, अपने समाज को नियंत्रित रखने के लिए, अपने समाज को नियंत्रित रखने के लिए, ग्राम अस्तर से लेकर संपूर्ण समाजिक अस्तर तक संगठन पाए जाते हैं, बेदिया जनजाती में, या बेदिया जनजाती की सासन बेउस्था में, अपने समाज को नियंत्रित करने के लिए, रखने के लिए, ग्राम अस्तर से लेकर संपूर्ण समाजिक अस्तर तक संगठन पाए जाते हैं, जिसके मुक्या को परधान कहते हैं, कहें कहें, कहें कहें मुक्या को माहतो उहदार, कहें कहें मुक्या को परधान को माहतो या उहदार भी कहा जाता है, उसे में कई गाओं को मिलाकर परधान द्वारा, कई गाओं को मिलाकर एक परधान द्वारा सरकार चुना जाता है, नाम दे गए सरकार चुना जाता है, जो अंतर ग्राम में मतलब दो तिन ग्राओं को या उससे अधिक जो अंतर ग्राम में बिवादों का निराकरन करता है, जो अंतर ग्राम में बिवादों का निप्टारा करता है, नेक्स्ट, भूमीज, भूमीज, जनजाती की अपनी जातिय पंचायत को, भूमीज, जनजाती की अपनी जातिय पंचायत होती है, और इसका मुक्या परधान, वे बेदिया की तरह, और इसका मुक्या परधान कहलाता है, परधान कहलाता है, कहलाता है, नेक्स्ट पॉइंट, बैगा जनजाती में, बैगा जनजाती है, बैगा जनजाती में, गोत्रिया गाउं के अस्तर पर संगठन पाया जाता है, जिसके मुक्या को बैगा जनजाती में, गोत्रिया गाउं के अस्तर पर संगठन पाया जाता है, जिसके मुक्या को मुकद्दम, जिसके मुक्या को मुकद्दम कहते हैं, और मुक्या के सहायक को सियाना और सीखे, मुक्या के सहायक को सियाना और सीखे कहते हैं, या सहायक और मुक्या के सहायक सयाना और सीखे होते हैं, सीखे होते हैं इतरह से ये उनके पतादिकारी हैं जो मुगद्दम का हेल्प करते हैं नेक्स्ट खोंड जनजाती है खोंड जनजाती की सासन ब्यवस्था प्राचिन काल में गोंड जनजाती की सासन ब्यवस्था मैं बोल रहा हूं खोंड गोंड नहीं खोंड खोंड जन्जाती की सासन बेवस्था प्राचिन काल में इनका ग्राम संगठन बहुत मजबूत था मजबूत था इसके मुख्या को गोटिया कहते है या इसके मुख्या गोटिया कहलाता है मतलब बैगा जन्जाती की मुख्या गोटिया कहलाता है नेक्स्ट खरवार जन्जाती में परंप्रागत जाती पंचायत खरवार जन्जाती में परंप्रागत जाती पंचायत होती है खरवार जन्जाती में परंप्रागत जाती पंचायत होती है खरवार जन्जाती में परंप्रागत जाती पंचायत होती है गाओं का बरिष्ट एवं यूग बेगती इसका परंप्रागत जाती होता है परंप्रागत जाती होता है कावर जन्जाती में अपने समाज के संचालन जाती है कावर जन्जाती में अपने समाज के संचालन एवं नियंत्रन के लिए एक मुख्या होता है जिसे सयाना कहते है बोट पर लिखावा है जिसे सयाना कहते है सयाना कहते है नेक्स्ट कौरवा जन्जाती के जाती पंचायत के अलावा कौरवा जन्जाती के जाती पंचायत के अलावा ग्राम पंचायत होती है कौरवा जन्जाती के जाती पंचायत के अलावा ग्राम पंचायत होती है जिसका मुख्या प्रधान जिसका मुख्या प्रधान कहलाता है कहलाता है अंतर ग्रामें इंतर भिवेज अंतर ग्रामें बिवादों को बड़ा मुख्या नाम दिया गया है अंतर ग्रामें बिवादों को बड़ा मुक्या सुलजाते हैं बड़ा मुक्या सुलजाते हैं Next माल पहाडिया जिन जाती है यहाँ पर सौरिया पहाडिया माल पहाडिया तो यह हम लिखा रहे हैं माल पहाडिया माल पहाडिया के गाओं ही इनके माल पहाडिया के गाओं ही इनके राजनितिक संगठन का इकाई होता है माल पहाडिया के गाउं ही इनके राजनितिक संगठन का इकाई होता है और गाउं का मुख्या मांजी कहलाता है मांजी, मांजी और गाउं का मुख्या मांजी कहलाता है मांची कहलाता है जबकि अंतर ग्राम में जगड़े को सुलजाने वाले मुख्या को सरदार कहते हैं नेक्स्ट परहिया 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 जनजाती समाज या गाउं के संचालने में परहिया जनजाती समाज या गाउं के संचालन में खूट की मतलब एक परिवार का खूट की विसेश भूमिका होती है खूट मतलब एक पुरे वन्स खूट की विसेश भूमिका होती है नेक्स्ट सौरिया पहाडिया जनजाती की सासन बेउस था बड़ा ही लोग तांत्रिक है सौरिया पहाडिया की या सौरिया पहाडिया जनजाते की सासन बेउस था बड़ा ही लोग तांत्रिक है जार्खन के जनजातियों में बंजारा बिरहोर चिक बड़ाइक धार्खन के जनजातियों में बंजारा बिरहोर चिक बड़ाइक करमाली किशान कोल कोल लोहरा और महली जनजातियों में राजनितिक संगठन नहीं है राजनितिक संगठन नहीं है यह ना के बराबर है ना के बराबर है यद पी बिरहोर जनजाति में टंडा यद पी बिरहोर जाती में टंडा यद पी बिरहोर जाती में टंडा जहां कई गोत्र के बिरहोर बिरहोर जाती में टंडा जहां कई गोत्र के बिरहोर भोजन समू या सिकार समू के रूप में बटे हैं सिकार समू के रूप में बटे हैं अपने कुंबो में रहते हैं अपने कुंबो में रहते हैं यही उनका सरोपरी सबस्क्राइब यही उनका सरोपरी संगठन माना जाता है यही उनका सरोपरी संगठन माना जाता है और हर एक कुन्बा का मुख्या होता है और हर एक मुख्या का और हर एक कुन्बा का मुख्या होता है जिसे नाए कहते हैं जिसे नाए कहते हैं तो छातर गयन जे पिए सी पीटी पेपर टू का फॉस्ट शिप्टर जो है वो है जारखन का इतिहात समन्दीत साथ पंचायती या साथ साखन बेवस्था संथाल का मुंडा का हो का उराओ का कडिया का और एक पढ़ना था जाती पंचायती साथ साखन बेवस्था हम लोगों ने यहां देखा कि कौन कौन चार मुख्य जो जन जाती है पांच उसके अलावा अनुन जो जन जाती है उसकी अपनी अपनी भी पंचायत बेवस्था है जिसके अपनी कोई साखन बेवस्था नहीं है जिसमें नाम आता है बंजारा, बिरूहूर, चिकबराइक, कोल, खिसान, लोहरा, महले इनके अपनी कोई राश्यती संगठन नहीं है यद पी इन में से बिरुहूर का थोड़ा बहुत रालिती संगठन देखी जा सकती है शात्रगन ये सिलेबस मैं समझता हूँ इस सिलेबस से ठोट प्रस्न, कूल, सुल्ला नंबर का प्रस्न आप से पुछा जाएगा मैं समझता हूँ जिस प्रकार मैंने आपको मुंडा, मुंडा मान की, ढोकलो सोहर, मांजी परगना, इत्यादी सासन प्रस्ता को लिखवाया है, समझाया है मैं समझता हूँ अगर ये सुल्ला प्रस्न का या उससे अधिक प्रस्न जो पूछा जाएगा JPSC PT Paper 2 में आप अच्छी तरह से उसका जबाब दे पाएंगे चातरगन हम नेक्स क्लास में JPSC PT Paper 2 का जो नेक्स सिल्लेबस है उसमें कौन कौन स्ट्रिक्टर पढ़ना है, सिल्लेबस में कौन सा प्रस्न कुछ जाएगे इस सारी बातों की चर्चा हम नेक्स क्लास में करेंगे ओके ठैंक्यू